शानदार यहाँ पर इन्होंने सेटअप किया हुआ है, ये देख सकते हैं आप। ज़रूरी नहीं है कि पूरा इंतज़ाम हो उसके बाद आदमी कहे कि साहब अब मुझे कबूतर उड़ाने हैं।
कि आज आप लेकर के आए, दो चार दिन पर बांध दिए और फिर आपने कबूतर के पर खोल दिए।
हम्म हम्म
इसमें तेज़ी इतनी होती है कि अगर ये एक बार सीधा गया तो वापस पलट करके ये अपनी खुद की मर्ज़ी से ही देखेगा।
क्या बात है,
और घर पे वापस भी जो है भाई तीन तीन चार चार दिन से जो है ये आ जाते हैं वापस।
बहुत ही उम्दा और दिल से निकलती है। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं इसकी आँख के। दोस्तों ईमानदारी से बताइएगा आप। अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों मैं हूं Rizwan Ali Sabri और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल jaipur Tonk Pigeons. तो दोस्तों आज हम आए हुए हैं जोधपुर और आपका शौक़ करवाएंगे एक बहुत ही अच्छे खिलाड़ी जोधपुर के, जो कि मेरी हम उम्र हैं, ज़्यादा एज भी नहीं है, लेकिन माशाल्लाह कबूतर बहुत अच्छे उड़ाए इन्होंने। तो हम बात करेंगे तरमीज़ भाई की। तो सबसे पहले सलाम अलैकुम तरमीज़ भाई, आप बताएं ज़रा सा हमारे जो व्यूअर्स को आपकी उड़ानें किस तरीके की रहीं, बताएं ज़रा सा।
वालेकुम सलाम रिजवान भाई। भाई हमारे यहाँ जोधपुर में शौक़ जो है सर्दी का होता है।
जी
नवंबर दिसंबर के अंदर हमारे यहाँ उड़ानें उड़ती हैं।
जी
तो इस बार मेरी छः उड़ानें थी, उन छः उड़ानों में से चार उड़ानें मैं जीता हूँ।
जी जी
और फिर अगर हम बात करें टूर्नामेंट की, कपों की, तो जोधपुर में पहली बार अब की गर्मियों का कप हुआ था लोकल, तो उस कप में फ़र्स्ट इनाम अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ही है गर्मियों का, मई के महीने में।
जी अच्छा, गर्मियों का जेठ में, ओके, मई में।
और दिसंबर के महीने में भी जो हमारा जोधपुर का लोकल का कप हुआ था उसमें भी फ़र्स्ट प्राइज़ मेरा ही है।
हम्म क्या टेम्परेचर था मई में?
मई के अंदर हमारे यहाँ टेम्परेचर रहता है भाई फोर्टी के अबव रहता है, ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन फोर्टी से नीचे नहीं जाता है।
ओके, नीचे नहीं होता, अभी हाल बुरा है।
अभी बुरा है, अभी ये थर्टी फोर का टेम्परेचर है।
ओके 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 चलिए तो दोस्तों माशाल्लाह बहुत ही उम्दा उम्दा कबूतर हैं, आपकी तबीयत खुश हो जाएगी इंशाल्लाह। और कुछ मेहमान बाहर से भी आए हुए हैं यहाँ पर, कबूतर परवर जो भी हैं, तो वो भी कबूतरों का हमें शौक़ करवाएंगे तिरमीज़ भाई के साथ साथ।
जी भाई
चलिए तो दोस्तों तलमीज़ भाई हमें शौक़ करवाने वाले हैं और ये मेहमान आए हुए हैं उदयपुर से और बाकी लोकल हैं। आप अपना अपना नाम वगैरह बताएं साहब, इंट्रोडक्शन दें अपना।
सैयद सुहेल अली उदयपुर से।
जी
मैं मोहम्मद सुहेल रिजवी उदयपुर से।
उदयपुर से। और आप?
मैं हुसैन अली जोधपुर से।
क्या बात है माशाल्लाह। और आप?
मैं वसीम खान जोधपुर से, यहाँ तलमीज़ भाई के कबूतर।
अच्छा, छोटे भाई हैं आप और ये तलमीज़ भाई हैं ही। तो तलमीज़ भाई आपके पास मैंने देखा माशाल्लाह एक से एक कबूतर हैं और हर नस्ल के कबूतर हैं।
जी भाई
यूपी ब्रीड भी हैं जिसके अंदर ज़ीरे भी हैं, ललदुमे ज़ीरे भी हैं और क्या नाम से ये ये ज़ीरे भी हैं, सब हर किस्म के हैं और सहारनपुरी भी हैं।
जी भाई जी भाई।
तो ये आप क्या सारा इस तरीके का शौक़ करते हैं?
भाई मेरे को सब नस्ल के कबूतर रखने इसलिए पड़ते हैं क्योंकि मुझे ज़्यादातर उड़ाने का शौक़ है।
जी
तो एक ही ब्रीड के अंदर हमें ज़्यादातर उड़ने वाले कबूतर मिल जाएं तो ऐसा पॉसिबल थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए खूबी देख करके हर ही नस्ल में से जो है थोड़े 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 कबूतर हमने इकट्ठे किए हुए हैं भाई उड़ाने के लिए।
जी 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 क्योंकि आपको उड़ाने का शौक़ है। और दोस्तों एक बार ये सेटअप दिखाता हूँ, ज़्यादा बड़ा सेटअप नहीं है बट आप देख सकते हैं, लेकिन बड़ा खूबसूरत और बड़ा शानदार यहाँ पर इन्होंने सेटअप किया हुआ है।
जी भाई
ये देख सकते हैं आप। ज़रूरी नहीं है कि पूरा इंतज़ाम हो उसके बाद आदमी कहे कि साहब अब मुझे कबूतर उड़ाने हैं। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दूँ किस तरीके का यहाँ पर पूरा सेटअप है। ये टीन शेड है, यहाँ पर कबूतर चुगते हैं और चारों तरफ कबूतर गिरे नहीं, इसकी वजह से इन्होंने ये बाउंड्री की है। और सस्ता सुंदर टिकाऊ बड़ा प्यारा जुगाड़। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह यहाँ पर। तो बताएं साहब आप आ, सबसे पहले आप ही शो करवाएं इस कबूतर का।
भाई ये जीरी कबूतरी है, ये सर्दियों में हमारे यहाँ काफ़ी अच्छा टाइम लेकर के बैठी हुई है भाई।
जी
सात घंटे की इसकी परवाज़ थी और अब जो है इसको ब्रीडिंग सेटअप के लिए ब्रीडिंग पेयर में जो है इसको लगाया है भाई।
जी, ब्रीडिंग के लिए। अच्छा, लाइए इसकी शो कराइए पहले आप।
जी भाई
ये देख सकते हैं दोस्तों आप किस तरीके की आंख माशाल्लाह। दोस्तों ये यू पी ब्रीड है, इंडिया की बहुत मशहूर ब्रीड है। उड़ने के अंदर माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब और बेमिसाल किस्म के ये कबूतर हैं। पर है या कटे हुए हैं?
अभी पर कटी हुई है भाई।
चलिए कोई बात नहीं, एक बार दिखा दें, पल्ला खोल के दिखा दें। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये नर है इसका। तो ये नर की आंख भी देख लें आप, पर इसकी दुम भी एक बार दिखाना किस तरीके की दुम होती है।
जी भाई ज़रूर,
दुम दिखाएं, सिंगल है कि किस तरीके की है।
बंद दुम ही है भाई इसकी।
हाँ ये देखें दोस्तों, ये इस तरीके की दुम है। और परवाज़ इसने गर्मी में दिखाई आपको या सर्दी वाली? सर्दी वाली।
इसकी सर्दी की ली हुई है भाई परवास।
अच्छा, और गर्मी में किसकी ली थी आपने परवाज़?
गर्मी में कुछ कबूतर हैं जो
हाँ, उसका भी हमें शौक करा देना। छोड़ दें इसको एक बार, दोनों को एक बार छोड़ के दिखाएं। तो ये देख सकते हैं आप, ये पेयर,
फीमेल है या मेल है?
बिल्कुल बिल्कुल, ये मेल देख रहे हैं आप और ये फीमेल है। तो दोस्तों आप ज़रूर बताइएगा आपको कैसे लगे ये यू पी ब्रीड कबूतर। यू पी के ये कबूतर हैं माशाल्लाह, बहुत ही उम्दा और बेहतरीन लाजवाब किस्म के कबूतर आप देख रहे हैं jaipur Tonk Pigeons चैनल के ऊपर। तो इसी के साथ मैं दूसरे कबूतरों का शौक़ कराता हूँ। चलिए तो दोस्तों ये बंटी भाई शौक़ कराएंगे एक कबूतर का, जो कि यहाँ जोधपुर के मेहमान हैं और उदयपुर से आए हुए हैं। तो बंटी भाई बताएं ये कौन सा कबूतर है?
ये तलवीश भाई, ये तलवीश भाई के laldume kabootar हैं
जी जी, laldume हैं।
जी।
और दोस्तों ये आप देखें इसकी आँख का जो कलर है, बिल्कुल पलकें, चोंच और दुम आपको एक ही कलर के अंदर दिखेंगे।
ये इसका पर
ये देखें आप, बड़े खूबसूरत हैं। ये पर का भी देख लें आप, कलर, दुम दिखा दीजिए एक बार। और ये बंद दुम का कबूतर है ना, ये कबूतरी है,
कबूतर है भाई,
कबूतर है ये बंदे,
कबूतर है। ये देखें आप,
ये गर्मियों में उड़ा हुआ है भाई जी।
ये गर्मी में उड़ा हुआ है।
ये इसके पंजे हैं,
कितना उड़ा है ये गर्मी के अंदर?
भाई इसकी साढ़े छः घंटे की लास्ट परवाज़ ली हुई है, सुबह पाँच बजे की उड़ान।
पंजे दिखाएं। अच्छा, Okay okay.
<clears throat>
तो दोस्तों ये गर्मी के अंदर लोग कहते हैं कि गर्मी की उड़ान का बताएं, तो भाई ये गर्मी की उड़ानों को भी देख लें। दरअसल बात ये है कि उड़ाने वाला कैसा है, गर्मी उड़ाए सर्दी उड़ाए, कबूतर तो कोई सा भी मना नहीं करता। आपको उस मौसम के अकॉर्डिंग उसको जो है तैयार करना पड़ता है एक्चुअली।
बिल्कुल।
बिल्कुल सही बात है।
और ये एक ही ब्लड लाइन चल रही है भाई हमारे पास में लाल दुम वाले कबूतरों की, जिनके माँ बाप भी जो है हमारे यहाँ पे उड़े हुए हैं भाई, ये भी उड़ रहे हैं।
क्या जी हम्म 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 जी जी
और जब हम इनके ब्रीडिंग करके जब हम इनके बच्चे लेते हैं तो झड़ने से पहले जिसको कच्चा बच्चा बोलते हैं हम, वो भी जो है भाई हमारे यहाँ बॉर्डर पार करके ही आता है इनका,
हम्म जी जी क्या बात है, क्या बात,
गर्मियों में
गर्मियों के अंदर सर्दियों में दोनों के अंदर।
क्या बात है। तो चलिए तो दोस्तों आपको इंशाल्लाह मज़ा आया होगा यहाँ पर कबूतरों का शौक करके।
बहुत पुरानी ब्लड लाइन है ये।
भाई आप भी शौक कराएं, आपके पास कौन सी है कबूतरी?
यूपी देखो हमारे हाथ में एक ये लल्लू में ही पट्टा है, पट्टा या पट्टी है।
जी इधर लाएं। आपका नाम?
सोहेल नाम है मेरा, उदयपुर से बिलोंग करता हूँ मैं।
अच्छा, आप भी उदयपुर से हैं। तो ये सोहेल भाई उदयपुर से हमें शौक करवा रहे हैं, जो कि मेहमान आए हुए हैं जोधपुर, और मैं भी जोधपुर में मेहमान ही हूँ, जयपुर से आया हुआ हूँ मैं भी, भोपाल से यहाँ गया था।
और ये तलमीज़ भाई के देखिए एकदम छोटे वजूद का लल्लूमा पट्टा है, यूपी ब्लड है,
जी जी ललदुमा और ललदुमा जीरा कह सकते हैं इसको,
हाँ जीरा
हाँ ज़ीरा कह सकते हैं।
क्योंकि ये गर्दन के ऊपर आप देख सकते हैं कि किस तरीके के शेड्स हैं, इसलिए इनको ये ज़ीरे ही कहा जाता है, ललदुमे ज़ीरे कह सकते हैं मेरे हिसाब से। आँख का शौक कराया, ये देख सकते हैं दोस्तों आप
करो
आँख के ज़र्रात। दोस्तों ये ललदुमे देखकर दिल खुश हो गया यहाँ पर। और ये पंजे और दुम भी दिखाएं, और ये गर्मी के अंदर माशाल्लाह उड़ रहे हैं, परवाज़ कर रहे हैं यहाँ पर। ये ये देखें आप दुम,
सबकी बंद दुम ही आएगी भाई,
हाँ नहीं अच्छे हैं माशाल्लाह कबूतर। अब कौन से का शौक करवा रहे हैं इनको, छोड़ दें एक बार, एक बार इनको छोड़ के दिखा दें दोनों को, ललदुमों को।
लाल दुम फिर सहारनपुरी है।
तो दोस्तों ये देख रहे हैं आप laldume kabootar, आपको मज़ा आ गया होगा तलमीज़ भाई के यहाँ शौक करके आपको मज़ा आ गया होगा माशाल्लाह। देखिए आप क्या लाजवाब और बेमिसाल किस्म के कबूतर हैं। आपने ये चारों देखे ललदुमे, और इससे पहले आपने देखा ये ऊपर जो पेयर आपको नज़र आ रहा होगा, ये देख सकते हैं आप। ये देखें आप दोस्तों, बहुत ही उम्दा और बेहतरीन लाजवाब और बेमिसाल किस्म के कबूतर आप देख रहे हैं, परवाजी कबूतर, Jaipur Tonk Pigeons channel के ऊपर जोधपुर के अंदर।
चलिए तो दोस्तों ये है sahranpuri kabootar, और आप इनका भी शौक़ कर लें माशाल्लाह।
जी भाई।
आ, सारी अपने पास राजस्थानी ब्रीड भी है, लेकिन उनका शौक़ कराया नहीं मैंने आज।
जी भाई।
आ, जो उत्तर प्रदेश की ब्रीड्स हैं उन्हीं का शौक़ करवाया है यहाँ पर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं माशाल्लाह किस तरीक़े के ये कबूतर हैं।
जी भाई।
तो बताएं साहब तलमीज़ भाई। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं sahranpuri kabootar आप देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश इंडिया की ब्रीड। और आँख इसकी आप देख सकते हैं, पुखराजी आँख होती है इसकी। और इसका तिल जो है वो भी आपको नज़र आ रहा है, बारीक तिल का ये कबूतर होता है, पतले वजूद का और बिल्कुल पतले जिस्म का कबूतर ये होता है, नाजुक एकदम। ये देख सकते हैं आप।
भाई इनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी होती है sahranpuri कबूतरों के अंदर।
हम्म हम्म
इनको घरदान कराने के लिए जो है थोड़ा वक्त लगता है।
हम्म जी जी।
इसमें थोड़ा सब्र का खेल है। इसमें ऐसा नहीं है कि आज आप लेकर के आए, दो चार दिन पर बांध दिए और फिर आपने कबूतर के पर खोल दिए।
हम्म हम्म हम्म
इसमें तेज़ी इतनी होती है कि अगर ये एक बार सीधा गया तो वापस पलट करके ये अपनी खुद की मर्ज़ी से ही देखेगा।
क्या बात है। तो
और घर पे वापस भी जो है भाई तीन तीन चार चार दिन से जो है ये आ जाते हैं वापस।
हम्म तो दोस्तों सहारनपुरी ब्रीड आप जैसा कि जानते हैं पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई है। सहारनपुरी कबूतरों के शौकीन हज़रात भी बहुत हैं इस दुनिया के अंदर। जैसा कि आप जानते हैं कि सहारनपुरी कबूतर और इंडिया की हर एक ब्रीड बड़ी फेमस है, हर एक जगह आप देख सकते हैं, उनको देखने में आपको मिल जाएंगी आसानी से। चाहे वो rampuri kabootar हों, चाहे वो कलसरे हों, चाहे वो Tonk के सुरखे कबूतर हों, bajre kabootar हों, देवबंदी कबूतर हों, शाहजहाँपुरी कबूतर हों, पूरी दुनिया के तमाम जो इंडिया के अंदर आपको इंडिया की जो तमाम ब्रीड्स हैं वो आपको देखने को पूरी दुनिया में मिल जाएंगी। चलिए तो दोस्तों, और इन कबूतरों से ही जाने कितने किस्म के कबूतर तैयार किए गए हैं इंडिया में भी और इंडिया के बाहर भी।
बिल्कुल भाई।
तो आप देख सकते हैं, बस इसके अंदर अक्ल लगाने की ज़रूरत होती है और जोड़ लगाने की ज़रूरत होती है। चलिए तो दोस्तों आपको शौक़ अच्छा लगा होगा उम्मीद करता हूँ। और अब जो कबूतर हैं वो छोड़ के मैं आपको एक साथ कुछ और स्पेशल है आपके पास दिखाने को,
भाई मेरे पास क्रीम आग के कुछ कबूतर हैं बने हुए।
वो भी दिखा दीजिए आप हमारे दोस्तों को।
जी भाई।
जी तरमीज़ भाई बताएं।
जी भाई, ये हमारे घर पे सबसे पुरानी जो हमारी ब्रीड है वो ये ब्रीड है।
जी जी
इनको कई जगहों पे ललसरे भी बोलते हैं, कहीं पे लाल bajre kabootar भी बोलते हैं।
जी।
ये भाई तकरीबन मेरे पास में पंद्रह से सत्रह साल हो गए इन कबूतरों को मेरे पास में।
क्या बात है, क्या बात।
और इनकी जो आँख का डोरा है या और जो इनकी आँख का कलर है और जो इनकी आँख का मोती है भाई, वो सबसे यूनिक है भाई।
जी जी ओके, तो आप शौक़ करवाएंगे?
बिल्कुल बेशक करवाएंगे भाई आपको।
चलिए तो दोस्तों हम शौक़ कर लेते हैं इनकी आँख का, जो कि Tonk Ke kabootar हैं दोस्तों।
बहुत ही उम्दा और दिल से निकलती है। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं इसकी आँख के। दोस्तों ईमानदारी से बताइएगा आप। चलिए तो दोस्तों आप ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये आँख कैसी लगी। जल्दी जल्दी कमेंट करें और बताएं कि इस आँख के लिए आपको वाह वाह करनी चाहिए या नहीं। ये देखें दोस्तों, बहुत ही उम्दा और बेहतरीन ज़र्रात एकदम। इसकी आँख देख लें आप किस तरीके की ऑफ वाइट आँख, पीली बीत जिसको कहते हैं, Tonk के अंदर पीली बी पीली बीत के ही कबूतर हैं। और इसका तिल देख लें कितना बारीक है, बहुत ही उम्दा और बेहतरीन। परवाज़ कैसी है इसकी, ज़रा इसके बारे में भी आप बताएं।
भाई माशाल्लाह ये कबूतरों के लिए ये घर से उड़ेगा और वापस घर पे ही आके बैठेगा भाई।
क्या बात है, ये तो
और परवाज़ इनकी माशाल्लाह बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी परवाज़ है।
जी जी जी
मिनिमम छः से सात घंटे की इनकी परवाज़ है।
जी जी
फिर जैसा खिलाड़ी है वैसे वैसे ये अपनी परवाज़ बढ़ाते रहेंगे। बाकी अगर ये किसी नए खिलाड़ी के पास में भी रहेंगे तो भी मिनिमम जो है छः से सात घंटे की परवाज़ देंगे भाई ये उसको।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी, बहुत उम्दा बेहतरीन। वो दूसरा भी दिखा दें, छोड़ दें इसको तो अंदर, इसकी भी आँख का शौक करा
जी भाई, कि बाप बेटे ही हैं।
दें। अच्छा, ये बाप बेटे हैं दिखाया। तो दोस्तों ये एक लास्ट और शौक कर लें आप। तो दोस्तों ये बेटा है, इससे पहले आपने बाप देखा। बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब और बेमिसाल किस्म के कबूतर आप देख रहे हैं jaipur Tonk Pigeons चैनल के ऊपर। और ये शौक कर रहे हैं आप जोधपुर के अंदर तरमीज़ भाई के यहाँ। तो दोस्तों आपने ये शौक़ किया यहाँ पर, और मैं अभी ये आपको अंदर जितने भी कबूतर हैं उनका और शौक़ करवा देता हूँ। चलिए तो दोस्तों आप शौक़ कर रहे हैं, ये कबूतर देख रहे हैं एक से बढ़कर एक। यहाँ पर तरमीज़ भाई के यहाँ आप जोधपुर के अंदर शौक़ कर रहे हैं। ये पीछे आपको दिख रहे होंगे sahranpuri kabootar, ये पतमास के नीचे जो है, बांस के नीचे, ये देखें आप, ये ये देख लीजिए, ये इनकी अलग ही पहचान है। और ये दूसरा लोफ्ट है, इसमें भी देख लें आप, क्योंकि ये उड़ान के शौकीन हैं तो इस तरीके से आप इनका सेटअप कर सकते हैं। और ये आराम से दिन भर कबूतर पतमासों के ऊपर बैठे रहते हैं। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें और चैनल को सब्सक्राइब करें, Jaipur Tonk Pigeons चैनल को। तो दोस्तों अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, नमस्कार, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ।